नमस्कार दोस्तों, हम हैं Creativearchitects और आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक शानदार प्लान आप सभी के लिए लेकर आए हैं। यह प्लान हमने डिजाइन किया हुआ है हमारे क्लाइंट मोहित गुज्जर जी के लिए। दोस्तों, इस प्लान की डायमेंशंस की आपसे बात करूं तो 50 बाई 50 फीट का यह प्लान आपको यहां पर देखने को मिल जाता है। यह इस प्लान का रियर व्यू है। काफ़ी वेंटिलेशन के लिए दोस्तों यहाँ पर विंडोज हमने छोड़ी हुई है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इस प्लान के अंदर आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा। ये आपका मेन गेट है। यहाँ से जैसे आप आगे बढ़ते हो दोस्तों, इधर आपका पोर्च एरिया है और यह रहने वाला है आपका वरांडा, जिसकी डायमेंशन साढ़े बारह बाय बारह फीट की आपको देखने को मिल जाएगी। एक आपकी मेन एंट्रेंस है और एक आपके यहाँ पर साइड एंट्रेंस हमने प्रोवाइड की हुई है। मेन एंट्रेंस से आगे बढ़ते ही आप अपने लॉबी एरिया में एक्सेस कर जाते हो, जिसकी डायमेंशंस आपको साढ़े चौबीस बाय चौदह फीट की देखने को मिल जाती है। दोस्तों, उसी के राइट साइड में आपको यहाँ पर हमने एक ओपन किचन प्रोवाइड की हुई है, जिसकी डायमेंशंस आपको तेरह बाय नौ फीट की देखने को मिलेगी और वेंटिलेशन उसका रियर साइड से होता रहेगा। यह है दोस्तों आपकी स्टेयर्स वाला एरिया, अंदर से स्टेयर्स प्रोवाइड की हुई है, साढ़े तीन फीट वाइड जो कि हमने रखी हुई है। दोस्तों, लॉबी से ही आपके लिए यहाँ पर एक कॉमन वॉशरूम हमने प्रोवाइड किया हुआ है। चार बाय आठ फीट की इसकी डायमेंशंस रहने वाली है और उसी के साथ बाहर हमने एक हाथ धोने के लिए वॉश बेसिन भी प्रोवाइड की हुई है। दोस्तों, साइड एंट्रेंस की जो मैं आपसे बात कर रहा था वो हमने यहाँ से पूरी सेपरेट दी हुई है एक डोर के थ्रू, और ये आपका ड्राइंग रूम रहने वाला है। इसकी डायमेंशंस आपको चौदह बाय चौदह फीट की देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों, यहाँ पर हमने एक अटैच्ड वॉशरूम भी प्रोवाइड किया हुआ है, जैसा कि आप लोग अभी देख पा रहे हो। इसकी डायमेंशंस भी आपको चार बाय आठ फीट की हमने प्रोवाइड की हुई है। दोस्तों, इस वॉशरूम में आप अपने बेडरूम नंबर वन से भी एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पर भी हमने एक डोर दिया हुआ है। यह रहने वाला है आपका बेडरूम नंबर वन। दोस्तों, बेडरूम की इस डायमेंशंस है आपकी चौदह बाय साढ़े बारह फीट की। काफ़ी बड़ा आपको यहाँ पर ये बेडरूम देखने को मिल जाता है। सिटिंग एरिया भी हमने प्लेस किया हुआ है और दोस्तों रियर में एक्सेस करने के लिए भी यहाँ पर हमने एक डोर लगाया हुआ है। हमारे क्लाइंट के पास जो कंस्ट्रक्टेड एरिया है उसके पीछे भी काफ़ी जगह मौजूद थी, जो कि उन्होंने अन्य कार्य के लिए रखी हुई है, तो यहाँ पर हमने वो अलग से छोड़ी हुई है। तो यह था दोस्तों आपका बेडरूम नंबर वन। अब मैं लेकर चलता हूँ आपको बेडरूम नंबर टू की ओर। इस बेडरूम के जस्ट बगल में ही आपको बेडरूम नंबर टू देखने को मिल जाता है दोस्तों, और आप लॉबी से उसमें डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हो। तो यह रहने वाला है आपका बेडरूम नंबर टू। इसकी भी आपको यहाँ पर सेम डायमेंशंस जो कि चौदह बाय साढ़े बारह फीट की है वो देखने को मिल जाती है। दोस्तों, काफ़ी बड़ी यहाँ पर ग्लास की वार्डरोब यहाँ पर हमने लगाई हुई है, जैसा कि आप लोग अभी देख पा रहे हो। काफ़ी बड़ा ये आपको रूम यहाँ पर देखने को मिल जाता है। रीडिंग टेबल और चेयर भी प्लेस की हुई है। सामने टीवी यूनिट आप देख ही पा रहे हो। तो यह था आपका बेडरूम नंबर टू। अब मैं आपको बेडरूम नंबर थ्री भी एक बार दिखा देता हूँ।
तो इसी के जस्ट बगल में आपको देखने को मिलता है आपका बेडरूम नंबर थ्री, चौदह बाय साढ़े बारह फीट की इसकी भी डायमेंशन है दोस्तों। काफ़ी बड़ी विंडो यहाँ पर हमने प्लेस कर कर दिखाई हुई है, जैसा कि आप लोग अभी देख ही पा रहे हो। ग्राउंड फ्लोर पर आपको तीन बेडरूम देखने को मिलेंगे और दोस्तों ऊपर भी ये पूरा प्लान ठीक वैसा ही बना हुआ है जैसा हमने नीचे बनाया हुआ है। तो वो प्लान मैं आज की इस वीडियो में आपको नहीं दिखाऊंगा। तो यह थी हमारी आज की पूरी वीडियो। अगर आपको ये पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद।